इस वीडियो में चर्चा करेंगे Cobra Kai के सीजन थर्ड और सीजन 4 के बारे में। इसके जो फर्स्ट और सेकंड सीजन है मैं देख चुका हूं और उसके ऊपर एक वीडियो भी बना चुका हूं, तो जाकर वो वाली वीडियो भी देख लेना। 3-4 व्यू उसके ऊपर आ जाएंगे तो थोड़े बहुत पैसे अच्छे मिल जाएंगे, रुपए नहीं पैसे ही मिल जाएंगे, तो मतलब गरीब आदमी का भला भी हो जाएगा। क्या है, सीजन थर्ड और सीजन 4 के ऊपर आते हैं। टोटल इन चारों सीजन के अंदर 40 एपिसोड है, यानी हर एक एपिसोड, हर एक सीजन के अंदर चार, दस दस एपिसोड है। हर एपिसोड की जो लेंथ है वो आधे घंटे के आसपास है। अब टाइम कैलकुलेट कर लेना कि भाई ये पूरी सीरीज देखनी है तो आपको कितना अभी टाइम लगेगा। अभी तक फिलहाल इसके 4 सीजन ही आए हैं। ऐसा नहीं है कि 4 सीजन ही में ये सीजन, ये जो पूरी सीरीज है वो खत्म हो जाती है, नहीं नहीं नहीं, इसके बाद इसका 5वां सीजन आएगा, क्योंकि सीजन 4 जब खत्म होता है इसमें इंटरेस्ट तो बहुत ज्यादा बढ़ता ही बढ़ता है और एक तरीके से उत्सुकता और आती है कि यार अब आगे क्या होने वाला है। तो इससे ये बात पक्की है इसका सीजन 5 आएगा। अब सीजन 5 में वो कहानी खत्म होती है नहीं होती है ये अभी कह नहीं सकते, क्या पता सीजन 6 भी आ जाए। खैर अपने मुद्दे पर आते हैं या फिर कहें कि स्टोरी की चर्चा कर लेते हैं। एक व्यक्ति जिसका नाम होता है जॉनी लॉरेंस, वो एकदम बिल्कुल बिना उसको कोई एम नहीं है, उसका कोई सपना नहीं है, बस ऐसे जिए जा रहा है, टूटा हुआ है, मतलब एक बिखरा हुआ इंसान है, हारा हुआ इंसान है, जैसा इसका शुरुआत में दिखाया जाता है। तो उसको एक मकसद मिलता है कि क्यों ना एक डोजो ओपन किया जाए। डोजो बोले तो एक कराटे की एकेडमी ओपन की जाए और उस कराटे की एकेडमी का नाम ये Cobra Kai रखता है, तभी सीजन का नाम है या फिर सीरीज का नाम है Cobra Kai. और ये जो Cobra Kai है अपने टाइम में बहुत पुराना है, ये जो नाम है अपने टाइम में बहुत ज्यादा फेमस हुआ करता था, लोगों को मारने में, गलत गलत शिक्षा देने के अंदर ये बहुत ज्यादा फेमस हुआ करता था। और जो जॉनी लॉरेंस है वो इसी का शिष्य हुआ करता था। क्या मैं स्पॉइलर दे रहा हूं क्या? खैर इतना तो आप जान ही जाओगे क्योंकि आप स्टार्टिंग में देखोगे तो पता चल जाएगा। यहां जो Cobra Kai जब ये ओपन करता है तो इसको काउंटर करने के लिए जॉनी लॉरेंस का ही एक दोस्त होता है या फिर कंपेटिटर होता है जो अपना एक डोजो ओपन करता है। अब ये दोनों डोजो की आपस में लड़ाई है, इस पूरे सीजन में ये दिखाया गया है। और इनमें बच्चे हुए हैं, एक स्कूल के बच्चे हैं जो आपस में लड़ रहे हैं क्योंकि वो अलग-अलग डोजो में पढ़ते हैं। तो ये पूरे सीजन के अंदर या फिर पूरी सीरीज के अंदर हमें यही देखने को मिलता है। सिंपल साफ शब्दों में तो यही कहानी है। अब बाकी की बात करें इसके करेक्टर की, देखो करेक्टर इसमें बहुत बढ़िया तरीके से डेवलपमेंट किए गए हैं जिनको देखकर मतलब हम उससे कनेक्ट हो पाते हैं। हर एक की अपनी अपनी एक स्टोरी है। जैसे शुरुआत में जॉनी लॉरेंस जो डोजो ओपन करता है उसकी सबसे बड़ी गलती समझ लो, क्योंकि वो अपनी पास्ट की उन चीजों को वापस वापस लेके आने वाला है जो उसने कभी अपने पास्ट में जी थी और जिससे वो नफरत करता था। ये फर्स्ट और सेकंड सीजन में तो इतना था, लेकिन थर्ड सीजन में तो जब इसका जो पास्ट में जो इसका खुद का सेंसेई या सेंसेई बोले तो जो टीचर हुआ करता था जॉनी लॉरेंस का, वो भी इसमें आ जाता है, सेंसेई क्रीज, जो इस तरीके से कह सकते हैं कि जो ये डोजो है Cobra Kai को एक अलग ही लेवल पे लेके जाता है, इसको और ज्यादा खूंखार बनाता है, बच्चों के अंदर इतना गुस्सा भरने की वो कोशिश करते हैं। तो ये सब चीजें देखते हैं तो काफी ज्यादा मजा भी आता है, इंटरेस्ट क्रिएट होने लगता है कि यार अब और क्या होगा और इससे भयानक क्या होने वाला है, कौन कैसे जीतेगा। इन सब चीजों को लेकर मिलाकर आपको ये Cobra Kai सीरीज सीजन जो है वो या फिर सीरीज जो है वो काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। इस सीरीज की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी क्योंकि इसके अंदर जो करेक्टर डेवलपमेंट है, जिसमें भी जितने मेन मेन करेक्टर उनकी अपनी एक कहानी दिखाई जाती है जिससे हम उनसे कनेक्ट हो पाते हैं और हमें लगता है कि यार कहीं ना कहीं इस के साथ कुछ ना कुछ गलत हुआ था, तभी ये इस रास्ते पे चल पड़ा है। जॉनी लॉरेंस जिस तरीके का व्यक्ति है, जैसे इसमें दिखाया गया कि वो क्यों टूटा हुआ है, एक्चुअल में उसको शिक्षा ही वैसी दी गई थी। आप देखें तो एक टीचर और एक स्टूडेंट का जो रिलेशन इसके अंदर दिखाया गया है कि टीचर का प्रभाव काफी ज्यादा होता है अपने स्टूडेंट के ऊपर। स्टूडेंट उसे बहुत कुछ सीखता है और सीखने के बाद वही चीजें जो है अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं। अगर टीचर अच्छा है, उसे अच्छी गाइडलाइंस दे रहा है, तो वो जो लाइफ जो बच्चा है या फिर जो उसका स्टूडेंट है वो आगे चलकर डेफिनेटली सक्सेस हासिल करेगा, अपनी लाइफ को अच्छे से जिएगा, एक अच्छा परिवार होगा, समाज में कंट्रीब्यूशन करेगा और अच्छे अच्छे से मतलब लोगों को रहना भी सिखाएगा। तो ये सब चीजें हमें ये बाकायदा देखने को भी मिलती हैं डैनियल लरूसो के केस में। जैसे उसका टीचर था, उसको अच्छी अच्छी शिक्षा दी और वे कामयाब इंसान भी है, अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड भी कर रहा है, काफी अच्छे से खुशी से वो जीवन जी रहा है। लेकिन जॉनी लॉरेंस को आप देखें, जॉनी लॉरेंस, हाँ जॉनी लॉरेंस को आप अगर देखें तो उसका जैसे टीचर था उसको सिर्फ और सिर्फ गुस्सा करना ही, लोगों को गाली देना और इतना गलत तरीके से बिहेव करना, उसको बस यही सिखाया है एक तरीके से। हाँ ये बुरा नहीं है, लेकिन इसके दिमाग में वो कचरा डाल दिया गया, इसको निकालने में इसको काफी ज्यादा टाइम लगा, लेकिन अभी भी एक कमीना इंसान है। और भी काफी सारे कैरेक्टर हैं जो ज्यादातर टीनेजर्स हैं इस सीरीज के अंदर, जिनकी आपस में जो दोस्ती है, प्यार है, नफरत है, इन सब चीज को लेकर इसमें दिखाया गया है। बहुत बढ़िया से चीजों को डेवलप किया गया है। हर एक कैरेक्टर से आप कनेक्ट हो पाएंगे, उनकी स्टोरी जब बताई जाती है। इवन जो इसके अंदर सबसे खतरनाक जो कैरेक्टर है, या फिर दो इसमें सबसे ज्यादा खतरनाक है, मैं उनका नाम तो नहीं लूंगा, एक का जरूर नाम लूंगा, जो सेंसेई क्रीज है, उसकी भी एक स्टोरी दिखाई जाती है कि वो इंसान इतना बुरा क्यों बना। एक्चुअल में उसके साथ भी पास्ट में कुछ हुआ था और उससे भी हमें कहीं ना कहीं सहानुभूति होती है। जो एंड में, जो सीजन फोर के में, जो एंड में जब उसके साथ जैसा बर्ताव किया जाता है तो हमें लगता है कि यार इस इंसान के साथ गलत हुई और इसके अंदर भी रिग्रेट है। देखिए स्टार्टिंग में तो जो जो सेंसेई क्रीज है उसको देखकर तो ऐसा लगता है कि यार ये इंसान बहुत ज्यादा कठोर है और अपने अलावा किसी के बारे में सोचता भी नहीं है। लेकिन बाद में जब आगे चलते हैं सीजन फोर के एंड में जब पहुंचे तब हमें यकीन होता है कि यार नहीं यार ये इंसान जो है वो इतना बुरा नहीं है, ये कहीं ना कहीं परवाह करता है और इसको इन चीज की वैल्यू है। तो वो देखो वो सारी चीजें तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि वो एक स्पॉइलर हो जाएगा। मेरे ख्याल से इतना काफी आप लोगों को ये बताने के लिए ये जो सीरीज है ये बहुत ज्यादा अच्छी है। इसके अंदर ड्रामा है, दोस्ती है, प्यार है, झगड़ा है, कराटे हैं, सब कुछ है। आपको टीनेजर्स की आपस में लड़ाई देखने को मिलेगी, उसमें प्यार देखने को मिलेगा, उसमें आपस में टकराव देखने को मिलेगा, ये सारी चीजें तो देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ एक नॉलेज भी आप लोगों को मिलेगी, एक टीचर का उसके स्टूडेंट पे कितना अच्छा प्रभाव या कितना ज्यादा बुरा प्रभाव भी पड़ता है, ये सब चीजें विद एग्जाम्पल ये सीरीज जो है वो आपके सामने रखती है। तो मुझे तो काफी ज्यादा पसंद आई थर्ड सीजन, फोर्थ सीजन या फिर इसके पहले वाले दो सीजन भी मुझे काफी ज्यादा पसंद आए थे। और जब मुझे लगा था कि यार शायद फोर्थ सीजन में ये जो सीरीज है वो खत्म हो जाएगी, लेकिन नहीं, वैसा नहीं होता है। अभी फिलहाल एक तरीके से कह सकते हैं कि आने वाला जो सीजन है वो और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, क्योंकि कोई नई मोड़ पे ही जा रही है ये सीरीज जो है। अब नए नए कैरेक्टर इसके अंदर इंट्रोड्यूस होने वाले हैं, क्योंकि सीजन फोर के लास्ट में दिखाया भी जाता है कि जो डैनियल लरूसो है उससे कोई मिलने आता है, खैर मैं वो नाम नहीं बताऊंगा, आप जब देखेंगे तभी पता चलेगा। तो नए नए कैरेक्टर हमें देखने को मिल रहे हैं। अब Cobra Kai को कैसे रोका जाएगा, ये सब चीजें बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होंगी। बच्चों के अंदर जो ये टीनेजर जिसके अंदर दिखाए गए हैं उनके अंदर भी कुछ ना कुछ डेवलपमेंट हो रही है अपने सेंसेई को लेकर Cobra Kai के वाले को। तो ये ओवरऑल सीजन जो है या फिर ओवरऑल सीरीज जो है वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आई है। सीजन 1 से लेकर सीजन 4 तक बात करें, और मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ सीजन 5 के लिए। अभी पता नहीं कब तक आएगी, खैर अगर आपको पता हो, कुछ भी नॉलेज हो तो प्लीज बता देना कि कब तक आपने कोई सर्च किया हो। मैंने सर्च नहीं किया है कि सीजन 5 कब आने वाला है, जब आएगा तब बात कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारे मैसेज भी आने स्टार्ट हो जाएंगे और हंगामा उठ जाएगा कि सीजन 5 आ रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. और हाँ, कमेंट जरूर करना यार, अगर नहीं देखे तो मैं रिकमेंडेड जरूर करूंगा, आप जाकर इसको देखें, काफी अच्छी सीरीज है, आपको पसंद आने वाली है। ड्रामा के मामले में सब कुछ है यार, फिर से वही बातें रिपीट नहीं करना चाहता। हिंदी में या इंग्लिश में? हिंदी में है और काफी अच्छी डबिंग है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, गाली गलोच हैं तो ये बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, तो बच्चे इससे दूर रहें। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।